Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Friend, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग से hair hacks. And friend, in hacks को यूज़ करने से आपके जो बाल हैं ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होंगे, लॉन्ग होंगे, थिक होंगे एंड आपके hairfall भी नहीं होगा और आपके जो बाल हैं ना बहुत ज़्यादा मैनेजेबल भी लगेंगे। एंड ये वाले हैक्स ना इतने ज़्यादा सिंपल है कि आप इन्हें आराम से यूज़ कर सकते हो। सो फ्रेंड, देख लेते हैं कि इसमें जो है मैंने कौन कौन से hair hacks आपके साथ में शेयर किए हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, अभी तक नहीं किया है तो, एंड bell icon को ज़रूर प्रेस कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट हैक ये है कि जब भी आप अपने बालों को कॉम करते हो तो आपको इस तरीके का जो छोटे ब्रिसल्स वाला कॉम होता है उसको यूज़ नहीं करना है। इससे आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटेंगे, डैमेज होंगे एंड आपका hairfall भी बढ़ेगा। तो आपको छोटे ब्रिसल्स वाले कॉम के बजाय बड़े ब्रिसल्स वाला कोम आपको यूज़ करना है, जिससे आपका जो hairfall भी नहीं हो एंड इससे आपके बाल भी जो है ना डैमेज नहीं होंगे एंड आपके बाल बहुत जल्दी डिटेंगल हो जाएंगे। तो अगर आपका अपना hairfall रोकना है एंड आपके बाल डैमेज होने से बचाना है तो आपको इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखना है। जब भी आप हेयर वॉश करते हो या फिर रेगुलर बेसिस पे आप अपना बालों को डिटेंगल करते हो तो आप बड़े ब्रिसल्स वाला कोम ही यूज़ कीजिएगा। इससे आपके बाल जल्दी ही डिटेंगल हो जाएंगे कम टाइम में ही एंड hairfall भी नहीं होगा। सो सेकंड वाला हैक ये है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा अपने hairs ऑयली एंड ग्रीसी से लग रहे हैं एंड आपको कहीं इंस्टेंटली कहीं जाना है तो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, बेबी पाउडर ले लेना है, या फिर अगर आपके पास में बेबी पाउडर नहीं है तो नॉर्मल वाला पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हो। उसको आपको अपनी स्कैल्प में थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से छिड़कना है, जिससे आप देखोगे गाइज आपके जो बाल है ना इंस्टेंटली ही मतलब अच्छे लगने लगेंगे एंड ऑयली भी नहीं रहेंगे एंड नॉन ग्रीसी हो जाएंगे। तो ये वाला हैक आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। थोड़ा सा इस तरीके से छिड़कने के बाद में आपको अपने फिंगर्स की हेल्प से ही इसे थोड़ा सा मसाज करके एंड कॉम की हेल्प से आपको इसे मैनेज कर लेना है एंड आपके बाल ना बहुत ही अच्छे हो जाएंगे, नॉन ग्रीसी हो जाएंगे। सो फ्रेंड, नेक्स्ट वाले हैक में अगर आपके बहुत ज़्यादा स्प्लिट हैंड है, आपके बाल नीचे से बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं, दो मुँहा बाल हो चुके हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा एक हैक मैं आपके साथ में इसमें शेयर कर रही हूँ। अगर आपको लेना है केवल एक एलोवेरा जेल, आप कोई सी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो एंड इसे आप जब भी नाइट में मतलब सोने जाते हो उससे थोड़ी देर पहले आपको अपने बालों के एंड में इसे अप्लाई करना है। आपको इसे रेगुलर सात से आठ दिन या पंद्रह दिन पे आप अगर इसे रेगुलर अप्लाई करोगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपके स्प्लिट एंड भी ख़त्म हो जाएंगे एंड आपके बाल बहुत अच्छे लगेंगे नीचे से। तो आप ये वाला हैक भी एक बार ज़रूर ट्राई करना।
सो गाइज़, आजकल का जिस तरीके का बिज़ी शेड्यूल रहता है, तो जिन लोगों को मतलब बिजी, इस बिज़ी शेड्यूल में मास्क अप्लाई करने का टाइम नहीं मिलता है तो उस, उनके लिए एक हैक है कि वो एक कोई भी सीरम जो भी वो अप्लाई करते हैं उनको आप एज ए ओवरनाइट मास्क की तरह भी यूज़ कर सकते हो। आपको बस सिंपल नाइट में सोने से पहले बस अपने सीरम को इसी तरीके से नॉर्मल जो आप सीरम अप्लाई करते हो वैसे ही आपको अपने बालों में अप्लाई करना है एंड एंड ओवरनाइट ऐसे ही रहने देना है। सुबह उठ के आप देखोगे तो आपके जो बाल हैं ना बहुत ज़्यादा स्मूथ सिल्की लगेंगे एंड शाइनी लगेंगे। तो आप ये वाला हैक भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हैक है हमारा स्कैल्प मसाज। जिन लोगों को अगर हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग हेयर चाहिए तो उनको स्कैल्प मसाज करनी ही करनी चाहिए। एंड जिनके अगर बहुत ज़्यादा हेयर जो है बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, टूटते हैं, तो उनको भी स्कैल्प मसाज करनी ही करनी चाहिए। अगर आप ऑयलिंग नहीं करते हो तो भी रेगुलर नाइट में आपको पाँच से सात मिनट तक या फिर जितना कंफर्टेबल आपको लगे उतना आपको स्कैल्प मसाज करनी है। इससे आपके बाल जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा, तो आपके बाल मजबूत होंगे जड़ों से। तो ये आप डेली नाइट टाइम इसकी हेयर केयर रूटीन में आप इसे शामिल कर सकते हैं स्कैल्प मसाज को। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट है इन्वर्जन मेथड मसाज। फ्रेंड्स, ये वाली मसाज ना उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है जिनका हेयर ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो रहा है या हेयर ग्रोथ बिल्कुल स्टॉप हो चुका है, उनके लिए ये वाली मसाज करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप भी कर सकते हो, जिनको अगर हेल्दी hairs चाहिए तो वो भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ जिनका हेयर ग्रोथ बिल्कुल रुक चुका है वो वाले, वो ये वाली मसाज ज़रूर से शामिल कीजिए अपने हेयर केयर रूटीन में। आपको डेली बेसिस पे डेली नाइट में आपको ये वाली मसाज करनी है फिंगर टिप की हेल्प से हेड डाउन करके। इससे आपका जो ब्लड सर्कुलेशन होगा ना बहुत ज़्यादा बढ़ेगा एंड आपके बाल हेल्दी होंगे, स्ट्रॉन्ग होंगे। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हैक है कि आपको कभी भी इस तरीके से खुले बाल रख के नहीं सोना है, अदरवाइज़ आपका hairfall बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा एंड आपके बाल ना बहुत ज़्यादा डैमेज होंगे, क्योंकि इस तरीके से सोने से आपके बाल पूरी तरीके से उलझ जाएंगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा ब्रेक होंगे, डैमेज होंगे। तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी आप सोते हो तो आपको लूज़ ब्रेड बनानी है इस तरीके से, या अगर आप ब्रेड नहीं बनाते हो तो आपको बन बनाना है, यानी किसी भी तरीके से आपको अपने बालों को सिक्योर करके ही सोना है। एंड ये वाला हैक ना बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है गाइस। जब भी आप ब्रेड बना के सोते हो तो आपके बाल से मैनेजेबल रहते हैं, बहुत अच्छे रहते हैं एंड बिल्कुल भी उलझते नहीं हैं, हमेशा डिटेंगल ही रहते हैं। तो आप जब भी सोते हो तो आपको एक लूज़ ब्रेड बना के ही सोना है ताकि आपका hairfall नहीं हो एंड आपके बाल बहुत अच्छे रहें।
एंड फ्रेंड्स, सबसे इम्पोर्टेंट बात hairfall को रोकने के लिए कि आप जो भी हेयर स्टाइल करते हो ना, उसको आपको बहुत ज़्यादा टाइटली नहीं करना है, टाइटली टाई नहीं करना है। उससे आपके बाल, बालों की जो जड़ें कमज़ोर होंगी एंड आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटेंगे। आपको जो भी आप हेयर स्टाइल बनाते हो वो कंफर्टेबल ही होनी चाहिए एंड बहुत बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए, लूज़ ही होनी चाहिए। एंड फ्रेंड्स, नेक्स्ट हैक है कि जब भी आप पोनी टेल बनाते हो तो आपको इस तरीके का पतला रबर बैंड यूज़ में नहीं लेना है। इससे आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटेंगे, बहुत ज़्यादा ब्रेक होंगे एंड बालों की लेंथ जो है वो बीच में से टूटेगी। तो आपको हमेशा जब भी आप पोनी टेल बनाते हो तो इस तरीके का मोटा रबर बैंड यूज़ करना है, या फिर आप जो स्क्रंचीज़ होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हो, जो वो मुलायम भी रहती है, सॉफ्ट रहती है हमारे बालों के लिए। तो आपको कभी भी पतले रबर बैंड को यूज़ नहीं करना है। इस तरीके का जो हैवी रबर बैंड होता है उसको आपको यूज़ करना, वो बहुत ही कंफर्टेबली एंड ईजीली ही उससे पोनीटेल बन जाती है एंड हमारे बाल उससे डैमेज भी नहीं होंगे। इस तरीके का रबर बैंड जो होता है बालों में उलझता भी नहीं है, तो इससे आराम से पोनीटेल को खोल भी सकते हैं हम। सो फ्रेंड, जब भी हम हेयर स्टाइल बनाते हैं ना, तो ये जो बेबी hairs होते हैं वो हमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं, चाहे हम पोनीटेल बनाएं या कोई भी हेयर स्टाइल बनाते हैं। तो इसके लिए एक हैक है कि आपको क्या करना है, इन बेबी hairs को छुपाने के लिए एलोवेरा जेल लेना है एंड थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है अपने फिंगर पे एंड इस तरीके से रब करके अपने बालों में हल्के हाथों से अप्लाई कर लेना है। हेयर स्टाइल बनाने के बाद में आप देखोगे गाइस, ये जो बेबी hairs है ना बहुत जल्दी ही मैनेज हो जाएंगे एंड बहुत जल्दी छुप जाएंगे। एंड आपने जो भी हेयर स्टाइल बनाई है वो बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन लगेगी एंड आप डिफरेंस देख सकते हो फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से दूसरी तरफ भी मैं एलोवेरा जेल अप्लाई कर लूँगी एंड ये वाला हैक भी बहुत ही अच्छा है, एक बार ज़रूर ट्राई करना। And last but not the least friends, आपको hairfall को रोकने के लिए आपको ये वाला बालायाम योगा एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। बालायाम योगा हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपको बस कुछ नहीं करना होता है, हमारे दोनों हाथों के जो नेल्स होते हैं ना, उन दोनों को आपको आपस में रब करना है। इस योगा को करने से आपके जो अगर सफ़ेद बाल आ गए हैं तो वो भी ब्लैक होंगे, अगर आपके बाल पतले हैं तो भी आपके बाल घने हो जाएंगे एंड बाल गिरने से भी रुकेंगे। एंड जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है बालों से रिलेटेड वो सारी दूर होगी इस योगा से। तो आप जब भी दिन में फ्री हो तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। इसका कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है कि आपको मॉर्निंग में ही करना है या नाइट में ही करना है, जो भी आपको टाइम मिले दिन में आप तब भी इसे यूज़ कर सकते हो। ये वाला योगा बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है हमारे बालों के लिए। सो फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो, साथ साथ bell icon को ज़रूर प्रेस कर देना। Thank you so much.